ओम श्री गणेशाय नमः। भक्तों, आज के वीडियो में जानेंगे किसी भी मनुष्य की मृत्यु के बाद एक घंटे तक कुछ घटनाएं घटती है, जिसे सात प्रकार की घटनाएं बताई गई है, जो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जीवन का सबसे बड़ा सत्य है मृत्यु, जिसे कोई टाल नहीं सकता है। जो मृत्युलोक में आया है उसे एक दिन अपने शरीर को छोड़कर जाना ही है। शरीर में मौजूद ऊर्जा, जिसे आत्मा कहते हैं, वह समाप्त नहीं होती, बस रूपांतरित होती रहती है। यह ऊर्जा जब शरीर से निकलती है तो यह कुहासे के समान होती है, जिसकी छवि उसी प्रकार होती है जिस शरीर से यह निकलती है। मृत्यु के कुछ समय तक आत्मा को अजब गजब अनुभव से गुजरना होता है, जो आत्मा के भी दुखद और कष्टकारी होती है। सबसे पहली जो घटना है वो अचेत अवस्था में। आत्मा शरीर से निकलकर कुछ देर तक अचेत अवस्था में रहती है। आत्मा को इस प्रकार का अनुभव होता है जैसे कठिन परिश्रम से थका हुआ मनुष्य गहरी निद्रा में होता है, लेकिन कुछ पल में यह अचेत से सचेत हो जाती है और उठकर खड़ी हो जाती है। दूसरी अवस्था है समान व्यवहार जिसे कहते हैं। जब व्यक्ति के शरीर से आत्मा निकलती है, उसे कुछ समय तक पता ही नहीं होता है कि वह शरीर से अलग है। वह उसी प्रकार व्यवहार करती है जैसे शरीर में रहते हुए उसका व्यवहार था। तीसरी घटना है जो बेचैनी और छटपटाहट जिसे कहते हैं। शरीर से निकलकर खड़ी आत्मा अपने सगे संबंधियों को पुकारती है, लेकिन उसकी आवाज कोई सुन नहीं पाता है। इससे आत्मा को बेचैनी और छटपटाहट होने लगती है। आत्मा परेशान होकर सभी लोगों से कुछ कहना चाहती है, पर उसकी आवाज बस उस तक ही गूंज कर रह जाती है, क्योंकि वह भौतिक नहीं अभौतिक ध्वनि होती है और मनुष्य केवल भौतिक चीजों को ही महसूस कर सकता है। चौथी घटना है नहीं होता है संचार। वर्षों तक शरीर में रहने से जो सांसारिक माया का आवरण आत्मा पर पड़ा होता है, उससे मोहवश आत्मा दुखी होकर कभी अपने मृत शरीर को तो कभी अपने संबंधियों को देखकर उनसे बात करना चाहती है, लेकिन उसका प्रयास विफल होता है।
पांचवी घटना है प्रवेश का पुनः प्रयास। आत्मा कोशिश करती है कि वह फिर से शरीर में प्रवेश कर जाए, लेकिन यम के दूत उसे शरीर में प्रवेश नहीं करने देते। धीरे धीरे व्यक्ति की आत्मा यह स्वीकार करने लगती है कि अब जाने का वक्त हो गया है। मोह का बंधन कमजोर होने लगता है और वह मृत्युलोक को विदा होने के लिए तैयार हो जाती है। छठी घटना होती है आत्मा दुखी। शरीर के मृत हो जाने पर आत्मा अपने परिवारजनों को रोते बिलखते देखकर दुखी होती है और खुद भी दुख से व्याकुल होती है, लेकिन उसके वश में कुछ नहीं होता। वह लाचार होकर सब कुछ देखने और अपने जीवन काल में किए कर्मों को याद करके दुखी होती है। यम के दूत आत्मा से कहते हैं कि चलो अब यहाँ से चलने का समय आया है, और कर्मों के अनुसार उसे लेकर यम मार्ग की ओर चल पड़ते हैं। सातवां जो घटना बनती है कर्म आधारित होता है उस आत्मा का नया जन्म। कुछ ही समय में आत्मा मृत्युलोक की सीमा को पार कर एक ऐसे मार्ग में पहुंच जाती है जहां ना सूर्य की रोशनी होती है और ना चांद की चांदनी। उस लोक में हर जगह अंधेरा होता है। यहाँ आत्मा अपने कर्मों और इच्छाओं के अनुसार कुछ समय तक विश्राम करती है। कुछ आत्माएं जल्दी शरीर धारण कर लेती है तो कुछ लंबे समय तक विश्राम के बाद अपनी इच्छा के अनुसार नया शरीर धारण करती है। दोस्तों, इस प्रकार से इंसान की मृत्यु के बाद एक घंटे में ऐसी कुछ सात घटनाएं घटती है जिससे आत्मा उस घटनाओं से पसार होकर नया जन्म धारण करती है उसके कर्मों के अनुसार। आशा करते वीडियो पसंद आएगी। कुछ कमेंट हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिए। मिलते हैं इसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री गणेश।